ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय श्री शंभो। दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है। जाने और अनजाने में हम यह बातें लोगों को बता देते हैं और जब इन बातों को हम लोगों को बताते हैं तो उससे परेशानी हमारी बढ़ जाती है, क्योंकि ग्रहों में शुक्र, शनि और राहु और बृहस्पति अक्सर बहुत सारे जातकों को इन बातों को पब्लिक डोमेन में बताने से यह ग्रह खराब होते हैं और इन ग्रहों के खराब होते ही जीवन में कई सारी बाधाएँ और परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं। बहुत से जातकों को तो समझ ही नहीं आता है कि हमने कहाँ गलती की है और कौन सी चीज़ें हमने ख़राब की है कि जिससे हमारे काम नहीं बन पा रहे। उनके जीवन में आर्थिक स्थिति खराब होगी, जिस कार्य को वो कर रहे हैं उस कार्य में सफलता नहीं मिलेगी और इतनी सारी परेशानी बाधाएँ जो उनका पीछा छोड़ने का नाम नहीं लेती है। इसलिए जाने और अनजाने में कभी भी यह पांच बातें हमें किसी भी व्यक्ति के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। अगर आप इन्हें साझा करते हैं तो समझिएगा कि आप अपने हाथ से ही राहु को ख़राब कर रहे हैं और जहाँ राहु खराब होगा, शनि खराब होगा कि जीवन में स्ट्रगल बढ़ जाएगा। तो आपसे निवेदन है कि भूल कर भी इन बातों को किसी भी जातक के साथ साझा हमें नहीं करना है और कौन सी सावधानियां रखना है इसे भी इस विस्तार से इस वीडियो में आप समझेंगे। आप सभी से एक निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का एक नाम लिखें। चाहते हैं अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप आए व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं, उसका फीस शुल्क लागू है। दोस्तों, सबसे पहली और मूल बात है कि अपना उद्देश्य, अपना टारगेट, अपना जीवन का लक्ष्य कभी किसी के साथ शेयर न करें। मेरा आपसे निवेदन है। बहुत सारे लोग काम होता नहीं है लेकिन उस काम को होने के बीच में ही बहुत बड़ी बड़ी डींगे आंकना शुरू कर देते हैं, हम ऐसा कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। जब भी आप ये बातें अपने मुंह से बाहर करते हैं उन बाहरी लोगों के सामने तो चीज़ें वहाँ से ख़राब होना शुरू हो जाती है, क्योंकि लोगों की नेगेटिव वाइब्रेशन उस काम के साथ जुड़ जाती है, उस काम में बाधा आना शुरू हो जाती है, वो काम बनेगा नहीं, उसमें डिले होगा और बहुत सारी परेशानी आपको झेलना पड़ेगा। दूसरी बात है कि बहुत सारे जातक अपने धन का बखान करते हैं कि हमारे पास इतना पैसा है, ये पैसा है, वह पैसा है। पैसे को हमेशा ढक कर रखना चाहिए, हमेशा उसे सुरक्षित रखना चाहिए, सेव करके रखना चाहिए, न कि इस तरह से डींगे हाँकना चाहिए झूठी। क्योंकि जहाँ कोई व्यक्ति धन का लालच करता है, धन का एक महिमा मंडल करता है, तो ईश्वर की कृपा से वो सभी धन जो है वो बहुत धीरे धीरे ख़त्म होता जाता है। तीसरी गलती करते हैं माता पिता, पति पत्नी, भाई भाइयों के बीच की जो गुप्त रहस्य बातें, वो कभी भी किसी व्यक्ति के साथ आपको जाने और अनजाने में शेयर नहीं करना है, चाहे आप कितना भी मनमुटाव क्यों ना हो, कितनी भी लड़ाई क्यों ना हो, लेकिन वह बातें कभी नहीं बतानी चाहिए। वह बातें गुरु रहस्य हैं, उन रहस्यों को अपने तक सीमित रखें, चाहे वो कोई सा भी रहस्य हो जो आपको पता है, आप तक सीमित है, किसी व्यक्ति की बात वो अपने तक सीमित रखें, अन्यथा यह बातें बताने से शनि बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होता है और शनि के डिस्टर्ब होने की वजह से बहुत सारी परेशानियां आपके जीवन में खड़ी हो जाती है। चौथा और मूल बात है गुरु मंत्र। कभी भी किसी व्यक्ति के साथ अपना गुरु मंत्र साझा नहीं करना चाहिए। जो हमारे गुरु भाई हैं उनके साथ भी गुरु मंत्र को साझा नहीं करना चाहिए। गुरु मंत्र का जप हमेशा मन में करना चाहिए और जिन जातकों के पास गुरु मंत्र नहीं है उन्हें नमः शिवाय का जाप करना चाहिए। और पांचवी और सबसे मूल बात है कि कभी भी जातक को किसी भी परिस्थिति में, कितनी भी परिस्थिति क्यों ना हो जाए, अपना अपमान किसी के साथ साझा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अपमान साझा करने से बहुत बार लोगों के मन में हमारे प्रति एक नकारात्मक भावनाएँ जुड़ जाती है, क्योंकि वह व्यवस्थाएँ क्या थी, वह वातावरण क्या था जिनमें सब चीज़ें हुई, वो हम कोई व्यक्ति नहीं समझेगा। इसलिए अपमान, धोखा, इसे हमेशा सीक्रेट रखें। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः।